हेलो स्टूडेंट, अपने यूट्यूब चैनल जेसीडी क्लासेस में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो पर लेकर के आ चुके हैं कि बच्चे कक्षा दसवीं और बारहवीं वाले बहुत परेशान हो रहे हैं। बहुत बच्चों का एसएमएस आ रहा है, सर कक्षा दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट कब आएगा, MP board का, कि दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट कब आएगा। और बहुत बच्चे कंफ्यूज हैं। पहले न्यूज़ आया था कि पंद्रह अप्रैल को आ जाएगा, चौदह पंद्रह अप्रैल को, लेकिन चौदह पंद्रह अप्रैल को आएगा या नहीं आएगा, और नहीं आएगा तो कब तक में आएगा रिजल्ट, है ना, और अभी क्या चल रहा है MP board में, क्या हो रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो अभी तक जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो और इस वीडियो को हर एक बच्चे के पास पहुंचा दो जो कक्षा दसवीं और बारहवीं में पढ़ता रहा हो, क्योंकि उनका कन्फ्यूज़न भी दूर हो जाए। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पास देखिए बच्चों, एक न्यूज़पेपर में आर्टिकल छपा था कि आ, बहुत बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि कक्षा दसवीं में जो कक्षा दसवीं और विद्यार्थी ये बारहवीं के विद्यार्थी को रिजल्ट का इंतज़ार हेल्पलाइन पर कॉल की हुई दो, दो गुनी संख्या। और बहुत बच्चों का सवाल है कि सर क्या इस साल जो अभी दसवीं का पेपर दिए हैं उनका बेस्ट ऑफ फाइव रहेगा या हटा दिया जाएगा। तो पहली बात, कक्षा दसवीं वाले जो अभी पेपर दिए हैं उनका बेस्ट ऑफ फाइव रहेगा, और जो अब पढ़ेंगे कक्षा दसवीं यानी जो नाइन्थ में थे अब 10th में आ गए हैं, उनका बेस्ट ऑफ फाइव हट गया है, यानी छः विषय के नंबर जुड़ेगा। यानी अभी इस साल अभी जो अभी रिजल्ट घोषित होगा इसमें दसवीं वालों को बेस्ट ऑफ फाइव दिया जाएगा। ठीक, और 2024-25 के जो विद्यार्थी रहेंगे उनमें बेस्ट ऑफ फाइव हटा दिया गया है। ये सबसे बड़ी बात है और इस बात को आप याद रखिएगा। इससे संबंधित भी हमारे पास बहुत सारे व्हाट्सएप में मैसेज आए, सर बताइए, तो इसलिए मैंने सोचा कि इसको भी बता दूं। और एक बात, अभी कक्षा दसवीं और बारहवीं के यानी पंद्रह चौदह पंद्रह अप्रैल तक प्रैक्टिकल के नंबर के लिए स्कूलों से मांगा गया था कि प्रैक्टिकल में कितने कितने नंबर बच्चों को मिला गया है। तो इसीलिए अभी हम कह सकते हैं कि कक्षा दसवीं और बारहवीं के यानी पंद्रह अप्रैल तक तो कोई निश्चित ही नहीं है, यानी आज के दिन तक कोई आना संभव ही नहीं है। और जहाँ तक है तो 25 से लेकर के 30 अप्रैल के बीच आपके रिजल्ट घोषित हो जाएंगे। कक्षा दसवीं और बारहवीं के ती, तीस अप्रैल तक यानी 25 से 30 अप्रैल के बीच में आपके रिजल्ट घोषित हो जाएंगे। आप परेशान मत होइए, क्योंकि अभी प्रैक्टिकल के नंबर बुलाए गए हैं यानी मांगे गए हैं स्कूलों से। पंद्रह तारीख को ही जो नोटिफिकेशन आया है, यानी आज के दिन जो नोटिफिकेशन आया था उसी को लेकर के मैं बता रहा हूँ। और अभी तक तो कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी नहीं हुआ है किस दिन आपके रिजल्ट आने वाले हैं। तो अनुमानित 25 से लेकर के 30 अप्रैल के बीच ही आपके रिजल्ट घोषित होंगे। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत सारे न्यूज़ आए हुए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ सारी चीज़ें। यहाँ पास देख सकते हैं 25 अप्रैल तक आ सकते हैं कक्षा 10वीं और 12वीं परीक्षा के नतीजे। यहाँ पास आप पूरा देख सकते हैं अच्छे से, ठीक। और 10वीं 12वीं परीक्षा के पैटर्न में बदलाव, अब विश्लेषणात्मक प्रश्न ज़्यादा पूछे जाएंगे। तो अब जो कक्षा 10वीं और 12वीं पढ़ेंगे उनसे संबंधित ये था, तो इसको भी आप अच्छे से देख लीजिएगा। ये सारे चीज़ें रिजल्ट से संबंधित हैं। यहाँ 45 दिन तक चला मूल्यांकन कार्य पूरा, 30 अप्रैल तक घोषित हो सकती हैं रिजल्ट। यानी कुछ आर्टिकल के माध्यम से बताया जा रहा है कि 25 तक में होंगे, यानी 25 को हो जाएगा। कुछ आर्टिकल में बताया जा रहा है कि 30 अप्रैल, लेकिन कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है बच्चों, ये बात आप याद रखिएगा। और आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपने यदि पेपर अच्छे से दिया है तो आपके अच्छे नंबर आएंगे। यदि आपके पेपर बिगड़ गए हैं तो अभी से तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, है ना। और जैसे ही जो न्यूज़ आता है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आता है, मैं आपको उससे संबंधित अपडेट कराता रहूँगा। चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो और इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर कर दो।